इस वक्त जहां देश कोरोना महामारी से जूझ रहा है, उसी बीच चक्रवाती तूफान amphan ने अपनी दस्तक दे दी है। amphan तबाही मचा रहा है। इससे पहले और भी कई ऐसे तूफान आए हैं जिन्होंने त्राहिमाम त्राहिमाम कर दिया था। आज हम आपको बताते हैं उन पांच तूफानों के बारे में जिन्होंने पहले भी जनजीवन को बुरी तरीके से तहस-नहस कर दिया था। 1970 में आए भोला नाम के तूफान ने भयंकर त्रासदी मचाई थी। समुद्र में आए इस तूफान ने बांग्लादेश और आसपास के इलाकों में तीन लाख से ज़्यादा लोगों की जान ले ली थी। इस तूफान में चलने वाली हवाओं की रफ्तार 280 किलोमीटर प्रति घंटा थी। इसके बाद 1977 में आंध्र प्रदेश में आए तूफान ने भी 14,000 लोगों की जान ले ली थी। इस तूफान में चलने वाली हवा की रफ्तार 250 किलोमीटर प्रति घंटा थी। तूफान ने आंध्र प्रदेश में पूरे तरीके से जीवन को अस्त व्यस्त कर दिया था। इसके बाद आया था नरगिस तूफान। अपने नाम से बिल्कुल विपरीत 2008 में म्यांमार में आए इस तूफान ने जनजीवन को बुरी तरीके से झकझोर कर रख दिया था। नरगिस तूफान में लगभग एक लाख अड़तीस हजार से ज़्यादा लोगों की जान गई थी। नरगिस तूफान में चलने वाली हवाओं की स्पीड 215 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से रही। वहीं साल 2005 में अमेरिका में आए कटरीना तूफान ने आठ दिन तक अमेरिका पर जमकर कहर बरपाया। कैटरीना तूफान में चलने वाली हवाओं की रफ्तार 280 किलोमीटर प्रति घंटा रही। मिसिसिपी में इस तूफान ने जमकर तांडव मचाया और 1833 लोगों की जान ले ली। वहीं साल उन्नीस सौ इक्यानवे में बांग्लादेश में ही एक और तूफान आया था जिसे गोरकी नाम दिया गया था। इस तूफान ने एक लाख अड़तीस हजार से ज़्यादा लोगों की जान ले ली थी और इसमें चली हवाओं की स्पीड 280 किलोमीटर प्रति घंटा थी। जहां amphan पश्चिम बंगाल की खाड़ी से उठकर तबाही मचाने के लिए तैयार है और इसकी रफ्तार लगातार बढ़ती जा रही है और ये 275 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से बढ़ रहा है और इसने बंगाल के हालातों को बेकाबू कर दिया है। लेकिन इससे पहले भी जो तूफान हमने आपको बताए आ चुके हैं और लोगों का जीवन पूरी तरह से तहस-नहस कर चुके हैं। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.